Hello friends, welcome to my channel Choti Si Rasoi. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ पाँच Amazing Microwave hacks की रेसिपी जो बहुत ही यूज़ होगा आपको। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए, पसंद आएगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो सबसे पहला हमारा है टमाटर हम किस तरीके से पका सकते हैं microwave में। तो आप चाहिए तो इसे सिर्फ चार कट करके लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिया है। आप चाहिए तो इसका सिर्फ छिलका उतारने के लिए यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो प्यूरी बनाना है या फिर मैश करना है, आप कुछ भी microwave में कर सकते हैं। तो मैं इसे चार पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसका प्यूरी बनाना है। तो आप चाहिए तो पूरा खड़ा भी बना सकते हैं, कोई भी microwave से बाउल का यूज़ करें। तो मैंने सभी को कट कर लिया और ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगाने के बाद हम इसे microwave में डालेंगे। देख रहे हैं, आपको microwave से बाउल का यूज़ करना है, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और इसे हम माइक्रो मोड पे ही तीन मिनट के लिए पकाएंगे तो अच्छे से एकदम पक जाएगी। कम है तो कम टाइम लग सकता है आपको। तो यहाँ पे तीन मिनट हो गया है। अब आपको मैं दिखाती हूँ कि किस तरीके से हो गया ये। देख रहे हैं कितना गल गया है। आप इसका छिलका हटा लें, उसके बाद इसका प्यूरी बनाएं या फिर वैसे ही आप इसे मैश करके यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरीके से आप चटनी भी बना सकते हैं इसमें। इसके बाद हमारा क्विक एंड इजी दूसरा रेसिपी है। तो यहाँ पे मैंने चार आलू लिए, हम देख रहे हैं बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं हैं। Microwave से बॉल में ही मैंने लिया है और इसको मैंने धो लिया अच्छे से। थोड़ी सी मॉइस्चर इसमें होनी चाहिए, जैसे धुला हुआ है तो दो चार बूंद पानी होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इसे मैंने microwave में रख दिया है और इसे भी मैं तीन मिनट के लिए हाई पावर पे ही पकाऊंगी। आपका जो पावर है वो हाई होना चाहिए इसमें। और microwave में तीन मिनट के लिए मैं इसे रख दूंगी पकने के लिए। बहुत ही जल्दी पक जाता है। अगर कम पावर का है आपका microwave तो थोड़ा सा एक दो मिनट ज़्यादा लग सकता है। तो तीन मिनट में अच्छे से पक गया है। मेरा एलजी का microwave है तो बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो यहाँ पे आपको मैं दिखाती हूँ। और इस तरीके से अगर आप पकाइएगा तो ये बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होता। कई बार ऐसा होता है कि आलू हमारा ड्राई हो जाता है microwave में पकाने से, लेकिन अगर आप थोड़ा सा बाउल में छोड़ दीजिएगा मॉइस्चर तो ये बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगा। जिस तरीके से आप उबालते हैं बिल्कुल वैसे ही ये पकेगा। तो आप इसे इस तरीके से बना सकते हैं। इसके बाद तीसरा ये है कि हम microwave में पापड़ को किस तरीके से रोस्ट करें। तो अगर आप विदाउट ऑयल करना चाहते हैं रोस्ट तो आप ऐसे ही पापड़ को microwave में डाल दें, लेकिन मुझे तेल वाला थोड़ा सा टेस्ट चाहिए रहता है, फ्राई वाला। तो मैं इसमें ऊपर से दोनों साइड से तेल को लगा दे रही हूँ और उसके बाद मैं इसे microwave में मैंने रख दिया। और इससे पहले मैं तीस सेकंड के लिए एक साइड पकाऊंगी और उसके बाद दूसरे साइड पे तीस सेकंड के लिए फिर से पलट के पकाऊंगी। तो ये हमारा थोड़ा फ्राई वाला जो टेस्ट होता है वो इसमें आ जाता है। आपको मेरे चैनल पे microwave से जुड़ी हुई रेसिपी मिल जाएगी, आगे भी मिलती रहेगी। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा। यहाँ पे तीस सेकंड के लिए मैं वापस से इसे पकने के लिए रख दे रही हूँ। तो हो गया है तीस सेकंड। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारा पापड़ कितना अच्छा बन के रेडी हो गया है। बिल्कुल कुरकुरा क्रिस्पी। आप चाहिए तो इसका मसाला पापड़ बनाएं, कुछ भी बनाएं, आराम से इंजॉय करें।
इसके बाद हम पॉपकॉर्न बनाएंगे। तो यहाँ पे उसके लिए मैंने एक बाउल में बटर ले लिया है। आप जब भी पॉपकॉर्न बनाएं तो ग्लास बाउल का यूज़ करें, प्लास्टिक का यूज़ ना करें, नहीं तो फिर वो उसमें चिपक जाती है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और इसमें मैंने पॉपकॉर्न डाला है, तो लोकल पॉपकॉर्न ही मैंने डाला है, साथ में नमक डाला है। जो इंस्टेंट वाला होता है वो बहुत जल्दी बन जाता है, जैसे पैकेट वाले आते हैं जिसमें बटर और नमक सभी चीज़ें रहती हैं। लेकिन क्योंकि ये नॉर्मल वाला होता है जो लोकल मिल जाता है, तो ये थोड़ा टाइम लगता है। तो इसके ऊपर मैंने ढक्कन लगा दिया है और इसे मैं अब microwave में रख रही हूँ। तो इसको बनने में टाइम लगता है। आप अगर कढ़ाई में भी बना रहे हैं तो इसको बनाने में टाइम लगेगा। अगर पैकेट वाला यूज़ कर रहे हैं तो वो जल्दी बन जाता है, वो तीन से साढ़े तीन मिनट में सभी फूट जाते हैं, लेकिन इसको टाइम लगता है। तो पहले इसे मैंने छः मिनट के लिए रखा है नॉर्मल माइक्रो मोड पे ही। छः मिनट हो गया है, आप देख सकते हैं कि पॉपकॉर्न हमारा पूरा नहीं फूटा है। तो मैं इसे तीन साढ़े तीन मिनट के लिए और microwave में रखती हूँ और नॉर्मल माइक्रो मोड पे ही आपको रखना है। तो साढ़े तीन मिनट हो गया, आप देख सकते हैं इसके बाद पूरा का पूरा फूट गया है। देखिए एक भी इसमें नहीं बचा था, सभी के सभी फूट गए थे। जब तक पूरा फूटे नहीं तब तक आप इसे थोड़ा देर के लिए टाइमिंग को बढ़ा सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसके ऊपर आप चाहे तो ऐसे ही खाएं, क्योंकि इसमें बटर और नमक तो पहले से ही था। मैं थोड़ा सा यहाँ पे चीज़ पाउडर डाल रही हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है और इसे मैं मिक्स कर लेती हूँ। तो इस तरीके से आप पॉपकॉर्न बनाएं और गर्मा गर्म खा सकते हैं। इसके बाद हम काजू को भूनेंगे। काजू या मूंगफली किसी चीज़ को भी आप बड़े ही आसानी से भून सकते हैं बिना मेहनत के। तो मैं थोड़ा सा घी डाल रही हूँ, आप चाहे तो बिना और घी या तेल के भी इसे रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन मुझे वो घी वाला अच्छा लगता है फ्लेवर। तो इसके ऊपर मैंने घी डाला, इसे मिक्स किया और इसके बाद हम इसे microwave में रख देंगे और इसे हम दो मिनट के लिए माइक्रो मोड पे ही पकाएंगे। अगर काजू ज़्यादा है तो आपको टाइमिंग ज़्यादा लग सकता है। बीच में एक बार आप चला ज़रूर लीजिएगा, मिक्स ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बीच में जलने का ज़्यादा डर रहता है। Microwave में बीच में ज़्यादा हीट होता है, तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा, काजू जलता भी जल्दी है। तो इसे मैंने टोटल ढाई मिनट के लिए पकाया था क्योंकि मुझे थोड़ा लाल चाहिए था इसके लिए। अगर आपको कम चाहिए तो थोड़ा बहुत कम टाइमिंग लग सकता है। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा काला नमक डाला, थोड़ी सी काली मिर्च मैंने डाला है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही अच्छा ये टेस्टी बनता है। तो आप इस तरीके से काजू है, मखाना है, मूंगफली है, बादाम है, कुछ भी भून सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा। आगे और भी बहुत सारी रेसिपी मैं लाते रहूँगी microwave से जुड़ी हुई, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।